संबल के रचपुरा छेतर में 20 जुलाई को हुई एक अधेर की हत्या का पुलिस ने चौकाने वाला खुलासा किया है प्यार में अंधी हुई बेटी नहीं अपने प्रेमी के साथ मिलकर पिता की हत्या कर दी और इसे आत्मात्या दिखाने के लिए शफ को गाउं के बाहर जंगल में पेड़ से लटका दिया दरसल पुलिस को रचपुरा छेतर के मोटैना गाउं में 20 जुलाई को एक शफ जंगल में पेड़ से लटके होने के सूचना मिली थी मौके पर पहुंची पुलिस ने शफ को पोस्वाटम के लिए बिजवाया और आत्मात्या के नजरिये से मामले की जाच में जुट गई लेकिन पोस्वाटम रिपोर्ट में मिर्टक के सर पर चोट के निशान मिले जिसके बाद पुलिस ने मरतक की बेटी से सक्ती से पुछताच की तो उसने अपना जर्म को बोल लिया पुछताच के बाद पुलिस ने मरतक की बेटी और उसके प्रेमी को गिरफतार कर लिया है संबल के एसपी चक्रेश मिश्रा ने बताया कि पुछताच में खुलासा हुआ कि वे दोनों आपस में शादी करना चाहते थे और प्रेमी मिर्टक हरपाल की दस भीगा जमीन को भी अपने नाम कराना चाहता था लेकिन हरपाल ने दोनों के पैसले पर नाराजगी जिताते हुए शादी कराने से इंकार कर दिया था जिससे नाराज प्रीती और धर्मेंदर ने 20 जुलाई को अपने साथी गौरफ के साथ मिलकर हरपाल के सिर पर लोही की रोट से हमला कर उसे मौत की घाट उतार दिया और शफ को जंगल में पेड से लटका दिया ताकि इसे आत्मात्या समझा जाए लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद पूरे मामले से परदा फाश हो गया फिलाल आरोपियों के खिलाफ फुलिस की कारवाई जारी है ठाना रजपुरा के इंतरगत 20 जुलाई के दिन एक वेक्ति जिसका नाम हरपाल सिंग है एक ग्राम मटैना का रहने वाला है इनकी शव एक पेड़ से लटका हुआ मिला था घरवालों के द्वारा फौती सूचना दी गई थी कि इन्होंने आत्मत्या की है लेकिन पश्यात जब कोश्टमार्टम कराये गया तो इनके सर पर चोट का निशान मिला तो आगे पुलिस ने अपनी तफ्तीश जारी रखी आज इस घटना में दो विक्तियों को गिरिफ्तार किया गया है एक इनकी बेटी प्रीती और दूसरा इनकी बेटी का प्रेमी धर्मेंद इन दोनों को आज गिरिफ्तार किया गया है पूश्ताज में गयात हुआ कि प्रीती और धर्मेंद इनके पिता इस बात पर राजी नहीं हो रहे थे धर्मेंद की तरब से दस्वीगा जमीन अपने नाम करने की बात कही गई थी जो उन्होंने नहीं मानी और इस बात पर दोनों की शादी टूड गई थी अता इन दोनोंने मिलकर घटना वाले दिन धर्मेंद रो इसके एक मित्र ने दोनोंने साथ में बैठकर इनके साथ में शराब पी और उसके बाद एक लोही की रोट सिर्पर मारकर इनकी हथ्या कर दी उसके पश्यात इनकी शब को पेड़ से लटका दिया आज इस मामले का लासा किया रहा है धनों को माझनी ने अरही बीजा जा रहा है आला कतल बरामत कर लिया गया है उसको फेस फेसल भीजा जा रहा हैं अलण की बैठें वी शम्रेश जम stणा में शामिल थी इसको भी 120 का मुल्हजनी मनाया गया है और इस अश्यूज बांदbnhew